बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमने बनाई है KheerPuriaalukisabji। हमने ये बनाई है Rajjab Special। कुंडे की नियाज़ बहुत सारे घरों में होती है, तो खीर पूरी तो अक्सर ही बनती है, साथ में हमने इसमें आलू मटर की सूखी सब्ज़ी भी बनाई। तो देख लेते हैं इसे कैसे बनाया। तो यहाँ पर हमने सवा दो लीटर दूध लिया है, ये फुल क्रीम दूध है, इसमें से हमने मलाई नहीं उतारी है और बहुत ही अच्छा दूध है। हमारे यहाँ दूध काफ़ी अच्छा मिलता है तो उससे बना रहे हैं। यदि आप चाहें तो पैकेट वाले दूध से भी बनाएं, उससे भी खीर बहुत अच्छी बनेगी। तो दूध को मैंने गर्म होने के लिए छोड़ दिया है और मैंने चावल को पहले से भिगो दिया। आप तकरीबन 30-40 मिनट पहले से चावल को धो के भिगो के रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1/4 कप चावल लिए हैं। चावल आप कोई सा भी अच्छा वाला चावल ले लें तो खीर बहुत ही मज़े की बनती है। इसमें लॉन्ग ग्रेन होना ज़रूरी नहीं है। तो जो भी चावल आप खाते हैं डेली वेयर में वो ले लें, डेली यूज़ में जो भी बनता है। और ये देखिए चावल हमारा अच्छा भीग चुका है, इसको ऐसे मसलने से ये टुकड़े हो जा रहे हैं। ऐसा ही चावल चाहिए। दूध हल्का गर्म हो चुका है तो मैं क्या करती हूँ, इसमें इसी समय चावल डाल देती हूँ। तो चावल पूरे डाल दिए हैं मैंने, ये जो इसमें चिपके रह गए थे वो भी डाल देती हूँ और इसे हम हिलाएंगे। जब हम चावल दूध में डाल देते हैं तो उसका स्टार्च जब निकलता है चावल का तो अक्सर तले में चिपक जाता है, खीर में जली बदबू आने लगती है फिर। तो आप इसे लगातार बीच-बीच में चलाते रहें। गैस की फ्लेम अभी हमने हाई रखी है। जैसे ही उबाल आ गया है इसमें, अब गैस की फ्लेम हम स्लो कर देंगे और इसे तकरीबन हम 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे, 30-35 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से खीर हमारी पके और इसी में चावल अच्छे से गल जाए। तो चावल बहुत ही जल्दी गल जाता है, लेकिन हमें इसमें चावल को घुला हुआ सा बनाना है, इसलिए हम इसे ज़्यादा पकाएंगे। तो ये देखिए चावल हमारा बहुत अच्छे से, अ, गल चुका है। अभी हम आपको एक चावल बताते हैं। ये देखिए बिल्कुल मैश हो रहा है। सभी चावल ऐसे ही अच्छे से गल चुके हैं माशाल्लाह से, बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हुए हैं, लेकिन खीर तैयार नहीं हुई है। खीर जब तक अच्छे से नहीं उठती तब तक तैयार नहीं होती है। तो यहाँ पर मैं इसमें 2 पिंच केसर के धागे डाल देती हूँ। इससे इसका कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है, खुशबू भी बहुत अच्छी हो जाती है, टेस्ट भी अच्छा लगता है। तो अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालें। और इसे हम छोड़ देंगे, खीर जितनी ओटेगी उतनी ही टेस्टी लगेगी। तो अब चावल जब गल चुका है तो मैं इसमें शक्कर डाल देती हूँ। तो मैं यहाँ पर 1 कटोरी चीनी डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं थोड़ी सी ज़्यादा मीठी बना रही हूँ क्योंकि इसे, अ, पूरी के साथ खाते हैं तो थोड़ी सी खीर तेज़ मीठी होती है तो अच्छी लगती है। तो ये डाल दी है मैंने इसमें और इसे चलाएंगे और इसे तकरीबन अभी हम 30-35 मिनट के लिए और इसे इसी तरह पकने देंगे। गैस की फ्लेम अभी बढ़ा दी थी कि जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। जब चीनी डालते हैं तो उसका पानी छूटता है, इस वजह से उबाल धीरे आता है। तो ये देखिए रंगत भी चेंज होने लगी, खीर हमारी ठीक होने लगी है। तो इसे हम अच्छे से, ये देखिए चावल घुलने लगा है, चावल के और छोटे-छोटे कण हो जाएंगे।
तो बस इसे ओटने देते हैं हम अच्छे से। मैं यहाँ पर एक मुट्ठी काजू और एक मुट्ठी बादाम को मैंने बारीक बारीक काट लिया है, वो डाल दे रही हूँ। इसको डालने के बाद हमने 10 मिनट तक और पकाना है। खीर जितनी अच्छी पकेगी उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस बीच बीच में इसे हिलाते रहें। ये हमने इलायची का पाउडर पीस के रखा है शक्कर के साथ, तो वो एक टीस्पून भर के डाला। यदि आपने शक्कर के साथ नहीं पीसा है तो हाफ़ टी स्पून डालें। बहुत तेज़ खुशबू हो जाती है तो भी खाने में अच्छी नहीं लगती है। तो ये आसपास जो मलाई जमती है वो भी मैंने निकाल ली है, तो वही इसमें डाला है। इसमें आपको किसी प्रकार का मावा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं। ये खीर हमारी तैयार हो चुकी है, तो इसे हम रखते हैं अब साइड में। गैस की फ्लेम ऑफ कर दी। अब हम बनाते हैं सब्ज़ी। तो एक पैन रखा है मैंने गर्म होने के लिए, इसमें एक टीस्पून हम ज़ीरा डाल देंगे, छः सात लाल मिर्च डाल देंगे। मैं तीखी सी सब्ज़ी बना रही हूँ। एक टीस्पून सौंफ डालेंगे, ये मोटी वाली है। हम यहाँ पर डेढ़ टीस्पून, ये बड़े वाला स्पून है तो डेढ़ टीस्पून मैंने साबुत धनिया और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च के दाने डाल दिए हैं। इन्हें हल्का सा रोस्ट करेंगे अच्छी खुशबू आने तक और इसे हम फिर ठंडा करके दरदरा सा पीस लेंगे। तो ये हो गया हमारे सब्ज़ी का मसाला तैयार। बस अब ठंडा हो जाएगा तो हमें पीसना ही है। अब हमने एक कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए और इसमें डालते हैं तेल। तेल थोड़ा सा ज़्यादा डलेगा, तो मैंने दो बड़े चम्मच के करीब तेल डाल दिया है। इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाल दिया है मैंने और ज़ीरा जैसे ही चटक जाएगा तो अब ये हमने आलू डाल दिए हैं। तो यहाँ पर आलू मैंने लिए हैं 500 ग्राम और इसे कट कर लिया है। ये कच्चे ही आलू हैं। इसमें डाल देते हैं हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हाई है। ये फ्रोज़न मटर है मेरे पास, तो तकरीबन एक कप है, मैं इसमें डाल देती हूँ। दो मिनट आलू को फ्राई किया है मैंने सिर्फ और गैस की फ्लेम हाई रखी है क्योंकि ये जो फ्रोज़न मटर है इसको मैंने अभी ही फ्रीज़र में से निकाला है, तो इसमें थोड़ा सा बर्फ़ जमा हुआ होता है। तो गैस की फ्लेम आप हाई रखें ताकि ये जल्दी से इसकी बर्फ़ पिघल जाए। ज़्यादा इसमें अगर मॉइस्चर रह जाएगा तो आलू हमारे बहुत ज़्यादा गल जाएंगे। स्वाद के हिसाब से नमक डाल दे रहे हैं और दो तीन मिनट भुनने के बाद हमने इसमें ये मसाला भी डाल दिया और नमक भी डाल दिया। इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। बहुत ही मज़े की बनती है ये सब्ज़ी। तो अब क्या करें आप कि गैस की फ्लेम मीडियम कर दें और इसे कवर कर दिया। तीन चार मिनट के लिए हमने गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर दी है। और ये देखिए आलू हमारे गल चुके हैं, पूरी तरीके से नहीं गले हैं तो मैं थोड़ा सा और कवर कर दे रही हूँ इसे।
तो बहुत ही अच्छी से खुशबू आ रही है, माशाल्लाह से बहुत ही बढ़िया बनी है। आलू को चेक कर लेते हैं तो ये देखिए आलू अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं, क्योंकि मटर पहले से फ्रोज़न मटर डाले हैं तो वो जल्दी ही गल जाते हैं। इसे मिक्स करेंगे और मटर भी चेक करा देते हैं हम आपको। तो ये देखिए, इसे भी साइड में रख देते हैं। अब लगा लेते हैं पूरी का आटा। तो यहाँ पर मैंने अंदाज से आटा ले लिया जितना कि मेरे घर में लगता है। हाफ़ टी स्पून इसमें मैं अजवाइन डाल रही हूँ। यदि आप आटा कम ले रहे हैं तो अजवाइन कम डालें कि अजवाइन कम से कम ही होना चाहिए पूरी में, स्वाद के हिसाब से नमक डाल दे रही हूँ। और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डाल दूँगी। इससे कलर अच्छा लगता है पूरी का। मुझे सफ़ेद कलर की पूरी अच्छी नहीं लगती है तो मैं हल्दी ज़रूर डालती हूँ। अब हम इसमें तेल डाल लेंगे। तो तीन चार टेबल स्पून तेल डालेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। आटा मेरे पास तकरीबन पाँच कप के करीब है, इसलिए इसमें ज़्यादा जा रहा है। बहुत ज़्यादा तेल होने से पूरी अच्छे से नहीं बनती है, काफ़ी सॉफ्ट और ऐसी हो जाती है जो कि अच्छी नहीं लगती है। तो इसे अच्छे से मसल लें आटे को। तो इसमें बहुत ज़्यादा मोइन की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसमें नॉर्मल पानी डाल के और इसका आटा लगा लें तो पूरी का आटा थोड़ा सा सख्त लगता है। तो वैसा आटा लगा लें इसका। थोड़ा थोड़ा पानी डालें, कभी भी पानी एक साथ नहीं डालें। आटे को हमने बहुत अच्छे से मसल लिया है। थोड़ा सा तेल लगा देंगे इसके ऊपर और इसे ढक कर के हम रख देंगे 10-15 मिनट के लिए ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो कवर कर दिया मैंने, 10 मिनट के बाद मिलते हैं। तो ये देखिए आटा हमारा काफ़ी अच्छे से हो गया है सेट। अब मैंने इसको, इसकी लोई बना लेते हैं छोटी छोटी। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा बना रही हूँ, बाकी की मैं बाद में बनाऊँगी। तो ये एक चकला ले लिया है, इसे पटिया भी बोलते हैं रोटी बनाने का। इसमें आपको पूरी जितने बड़े साइज़ की बनाना हो उस हिसाब से लोई तोड़ लें। मैं पूरी मीडियम साइज़ की बनाती हूँ, ना ज़्यादा छोटी ना ज़्यादा बड़ी। बहुत छोटी पूरी भी मुझे पसंद नहीं है। तो बस ऐसे लोई बना के सब तैयार कर लें और इस पे लगा लें हल्का सा तेल। जब आप सब लोई बना लें तो गरम गरम ही अच्छी लगती है पूरी। तो जब आप खाने बैठे या आपके घर में खाने बैठे तभी बना के दें तो काफ़ी मज़ा आता है खाने में। पहले से बना के रखते हैं तो पूरी नरम हो जाती है। तो एक एक लोई लेंगे हम और इसको इस तरह बेल लेंगे। मैं सभी पूरी को बेल के तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद इसे फ्राई करूँगी। तो मैंने तकरीबन सात आठ पूरी लोई बना ली है और मैं इतनी ही पूरी अभी बना रही हूँ। तो बस इस तरह मैं सभी पूरियाँ बना लूँगी। मैंने दूसरी तरफ तेल गर्म होने के लिए छोड़ दिया है गैस पे।
तो मैं फटाफट से बेल के तैयार कर लेती हूँ। तो ये पूरी हमारे सब हमने बेल के तैयार कर ली है और इधर हमारा तेल गर्म होने के लिए रखा है तो चेक कर लेती हूँ मैं तेल। तो तेल हमारा माशाल्लाह से अच्छा गर्म हो चुका है। तेल पूरी में जब हम पूरी तलें तो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, यानी कि तेज़ गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं। गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखें आप। तो देखिए पूरी डालते के साथ फूल चुकी है, बहुत ही बढ़िया गुब्बारे की तरह। तो बस इसे निकाल लें और इसी तरह हम सारी पूरी बना के तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं। और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआ में हमें याद कीजिए, याद रखिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।